हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Khushhal Zindagi में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं katrina kaif के बारे में और इस वीडियो में हम खास बात करेंगे कि क्या katrina kaif ने प्लास्टिक सर्जरी कराई है या फिर नहीं। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए ही हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो कई एक्टर और एक्ट्रेसेस अपनी फाइन लाइंस को और साइकी स्किन को छिपाने के लिए और और यंग दिखने के लिए कॉस्मेटिक सर्जरी कराती हैं, जिसे हम प्लास्टिक सर्जरी भी कहते हैं। और कई लोग परफेक्ट फीचर्स पाने के लिए जो है बोटॉक्स और अन्य इंजेक्शंस का इस्तेमाल भी करते हैं। हालांकि हर कोई इसके बारे में मुकर जाता है और कोयना मित्रा ने स्वीकार किया था कि उनकी जो नोज़ सर्जरी है उसके बाद उनका करियर ख़त्म हो गया था। और श्रुति हसन ने यह बात स्वीकार की थी कि उन्होंने भी प्लास्टिक सर्जरी कराई है अपनी नोज़ के लिए, अपनी नोज़ को फिक्स कराने के लिए। और कई लोग ये भी कह रहे हैं कि katrina kaif ने भी कॉस्मेटिक सर्जरीज का इस्तेमाल किया है। तो हाल ही में katrina kaif ने अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर किया था और इसमें वो अपने मेकअप ब्रांड के ब्यूटी बाय कटरीना का प्रमोशन कर रही थी। और फैंस ने नोटिस किया है कि इस वीडियो में कटरीना काफ़ी अलग दिख रही हैं। साथ ही साथ कटरीना ने इनकी नोज़ और बोटॉक्स सर्जरी के बारे में लोग कह रहे हैं कि उन्होंने बोटॉक्स सर्जरीज कराई हैं और कटरीना अपनी पहले की वीडियोज़ और फ़ोटोज़ से काफ़ी अलग दिख रही हैं। और हालांकि इससे पहले भी katrina kaif की सर्जरी खबरें आ रही थीं, जिसमें वह सलमान खान द्वारा होस्ट किए गए बिग बॉस 16 के सेट पर आई थी और जिसमें वो अपनी फिल्म फ़ोन भूत का प्रचार कर रही थी। और फैंस को लगता है कि उनका चेहरा सूजा हुआ लग रहा था और उनका कहना है कि प्लास्टिक सर्जरी की वजह से katrina kaif ने अपना खूबसूरत चेहरा पूरी तरह से बर्बाद कर लिया है। और मुझे नहीं पता था कि कैट ऐसा क्यों कर रही है और मैं वास्तव में उसको पसंद करता हूँ और ईमानदारी से कहूँ तो मुझे फिलर्स और प्लास्टिक सर्जरी से कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन इतना बुरा नहीं होना चाहिए कि किसी भी चीज़ पर ध्यान केंद्रित करना मुश्किल हो जाए। तो ऐसा फैंस लिख रहे हैं कमेंट सेक्शंस में। और एक फ़ैन ने यह भी लिखा है कि प्लास्टिक सर्जरी डॉक्टर ने वह छीन लिया है जो मूल रूप से भगवान ने दिया था। तो आपकी क्या राय है हमें कमेंट ज़रूर बताइएगा। तो आज के बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा और ऐसे लेटेस्ट वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलती हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के नमस्कार और अपना ध्यान रखें।